Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. बेटा आज हम यहाँ पे BIOLOGY SECTION सॉल्व करेंगे पूरा BOTANY और जूलॉजी, जो कि अभी हमारा रिसेंट पेपर में आया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि सबसे पहला क्वेश्चन है कि mutation in plant cell can be induced by. तो ये सीधा सीधा एनसीईआरटी का ही क्वेश्चन है, जिसने बच्चे ने एनसीईआरटी थोड़ा ध्यान से पढ़ी होगी वो इस आंसर को ज़रूर उसने सीधा ही कर दिया होगा। और इस क्वेश्चन का आंसर था गामा रेज। और ये आपको आपका जो इलेवेंथ क्लास का ये जो टॉपिक है कौन सी क्लास का है, तो ये ट्वेल्थ क्लास का टॉपिक है, चैप्टर नंबर नाइन से, यानी कि जो हमारा चैप्टर है एनिमल हस्बेंड्री वाला। सीधा एनसीईआरटी की डायरेक्ट लाइन है म्यूटेशन सब हेडिंग में, हम जाके देखेंगे आपको मिल जाएगा। Match list one with list two, तो ये वाला जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन हमारा चैप्टर नंबर सिक्स का है, क्लास इलेवेंथ, क्लास इलेवेंथ। इसमें आप देखेंगे तो cells with active cells division capacity, anatomy of flowering plant, तो ऐसे को हम कहते हैं मेरिस्टेमेटिक टिश्यू। तो ए के साथ तो होना चाहिए था two. Tissue having all cells similar in structure and function, इसका होगा सिंपलर टिश्यू, तो टू और फोर होगा। अगर आप इतना भी मैच कर लेते तो आप आंसर पे पहुंच जाते कि आंसर इसका होगा one. Tissue having different type of cells, vascular tissue, dead cells is sclereids. तो ये आसान सा क्वेश्चन था, कोई मुश्किल नहीं है, आप देखेंगे हो जाएगा। करेक्ट सीक्वेंस क्या है पीसीआर का, तो ये आपका बायोटेक का क्वेश्चन है जो कि चैप्टर नंबर इलेवन है, क्लास कौन सी है ट्वेल्थ। और डीनेचुरेशन, अनीलिंग और एक्सटेंशन इसका सीधा सीधा सा आंसर है। Match list one with list two, तो लेंटिकल्स जो हमारे होते हैं वो एक्सचेंज ऑफ गैसेस के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, और ये चीज़ आपने लेंटिकल्स वाली चीज़ जो है पढ़ी होगी चैप्टर सिक्स में, जो कि इलेवेंथ क्लास में है। ठीक, तो आप इससे काउंट भी कर सकते हैं कि कितने चैप्टर से कौन से क्वेश्चंस आए हुए हैं। तो लेंटिकल्स जो हैं अगर हम उसकी बात करते हैं तो एक्सचेंज ऑफ गैसेस, तो ए के साथ होगा थ्री, और अगर आप ए के साथ थ्री भी मैच कर लेते तो और कुछ मैच नहीं करना था, सीधा आंसर हो जाता। फिर बी के साथ वन, कॉर्क कैम्बियम फेलोजन, ये भी एनसीईआरटी में है डायरेक्टली। सेकेंडरी कॉर्टेक्स के साथ आ जाएगा फेलोडर्म और कॉर्क के साथ आ जाएगा सबमरीन डिपोजिशन। तो ये आपका हो गया क्वेश्चन नंबर वन ज़ीरो फोर। फिर one zero five, complete the following central dogma. तो सेंट्रल डॉगमा का जो क्वेश्चन था वो था चैप्टर नंबर सिक्स का, ट्वेल्थ क्लास का, मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस का। और अगर आपको ये एग्जैक्ट एनसीईआरटी का अगर आप पेज खोल के देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि सबसे पहले डीएनए की रेप्लिकेशन हो रही है, फिर आरएनए में कन्वर्ट होने को हम ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। तो अगर इतना भी ट्रांसक्रिप्शन भी पता होता तो ये दो ऑप्शंस तो कट जाते। फिर हम तीसरी चीज़ को ट्रांसलेशन कहते हैं, ट्रांसडक्शन जैसा कुछ नहीं होता। तो हमारा आंसर होगा थ्री।
Term use for transfer of pollen grains को ट्रांसफर करना from anther of one plant to stigma of a different plant, एक से दूसरे अलग स्पीसीज के प्लांट पर जाना डिफरेंट टाइप पे, तो इसको हम कहते हैं जीनोगैमी। ये चैप्टर नंबर 2 ट्वेल्थ क्लास का टॉपिक है। DNA strands on gel stained with ethidium bromide when view under UV radiation, ये भी सीधा सीधा सा क्वेश्चन था चैप्टर नंबर 11 का, क्लास थी ट्वेल्थ, और इसमें आंसर था ब्राइट ऑरेंज बैंड्स। क्या आंसर था? Bright orange bands. Which of the following is an incorrect statement? तो mature sieve tubes elements possess a conspicuous nucleus and usually cytoplasmic organelle. तो न्यूक्लियस जनरली यहाँ पे लैक करता है, कॉन्स्पिशियस नहीं होता, ऑर्गेनेलीज नहीं होते, इसलिए ये फर्स्ट स्टेटमेंट ही हमारी इनकरेक्ट है। उसके बाद जो है microbodies are present in both plant and animal cell, ये ठीक है। पेरिन्यूक्लियर स्पेस वाली स्टेटमेंट भी ठीक है, न्यूक्लियर पोर्स वाली स्टेटमेंट भी बिल्कुल ठीक है। ये आपको एनसीईआरटी में आराम से मिल जाएगा। तीन ऑप्शन सेल वाले चैप्टर से ले लिए हैं, तो हम इसको सेल चैप्टर का ही क्वेश्चन की तरह काउंट कर लेते हैं। वैसे जो सिव ट्यूब्स वाला है वो तो चैप्टर 6 से था। In spite of interspecific competition, आपस में स्पीसीज में कंपटीशन होने के बाद भी कंपीटिंग स्पीसीज कैसे इवॉल्व होती हैं कि भाई अपने अपने रिसोर्स का हिस्सा बांट लेती हैं, ये तो ले लियो ये मैं ले लूँगा, है ना, तो उसको हम बोलते हैं रिसोर्स पार्टीशनिंग। क्या बोलते हैं? Resource partitioning. और ये आउटसाइड एनसीईआरटी क्वेश्चन था, not in NCERT, not in NCERT. और ये क्वेश्चन था चैप्टर नंबर 13 ट्वेल्थ का। उसके बाद 110वां क्वेश्चन अगर हम देखें तो गैमे आर प्रेजेंट इन, तो भाई गैमे लिवर वॉट्स में प्रेजेंट होते हैं। ये सीधा सीधा सा एनसीईआरटी का ही सवाल है, chapter number 3 11th। Match list 1 with list 2, तो प्रोटोप्लाज्मिक फ्यूजन क्या होता है, प्लांट टिश्यू कल्चर क्या होता है, मेरिस्टेमेटिक कल्चर क्या होता है। तो प्रोटोप्लाज्मिक फ्यूजन जो है वो हमें पोमैटो के केस में देखने को मिलता है। प्लांट टिश्यू कल्चर यानी कि जो टिश्यू कल्चरिंग होती है वो हमेशा टोटीपोटेंसी पे होती है। मेरिस्टेम कल्चर से वायरस फ्री प्लांट बनते हैं, ये भी हम जानते हैं। माइक्रो प्रोपेगेशन में एक ही बच गया सोमाक्लोन्स, तो फर्स्ट का आंसर बच गया सेकंड, टोमेटो और पोटैटो बनाना, और इनको मैच करोगे तो आंसर आएगा सेकंड। द प्रोडक्शन ऑफ, और ये हमारा जो क्वेश्चन था जो भी हमने वायरस फ्री वाला क्वेश्चन करा है, ये क्वेश्चन था chapter number 9 12th class. Production of gametes by the parents, formation of zygotes F1 F2 can be understood. तो कौन सा डायग्राम यूज करते हैं? पुराना क्वेश्चन है, Punnett square, chapter 5 class 12th।
Genera like Selaginella, Salvinia, ये भी सीधा क्वेश्चन था चैप्टर थ्री क्लास इलेवेंथ का। और अगर आप एनसीईआरटी पढ़ते हैं तो आपको पक्का पता होगा कि इसमें आंसर था हेटेरोस्पोरस, फोर्थ। ठीक, उसके बाद amount of nutrient such as carbon, nitrogen, phosphorus, calcium present in stock at any given time. तो इनऑर्गेनिक का जब भी हम काउंट करते हैं तो उसे हम कहते हैं स्टैंडिंग स्टेट, और ऑर्गेनिक करते तो होता स्टैंडिंग क्रॉप। ये था चैप्टर फोर्टीन ट्वेल्थ। तो आप इस एनालिसिस के बाद बहुत इजीली कैलकुलेट कर सकते हो कि ट्वेल्थ के कितने क्वेश्चन थे और इलेवेंथ के कितने क्वेश्चन थे। अमेंसलिज्म को आप कैसे रिप्रेजेंट करोगे, तो एक के लिए फ़ायदा, दूसरे के लिए नुकसान। ये भी एनसीईआरटी की टेबल है, चैप्टर नंबर थर्टीन क्लास ट्वेल्थ। उसके बाद match list one with list two अगर आप बात करते हैं तो ये आपका थोड़ा अच्छा क्वेश्चन था, कई लोगों ने गलती करी होगी पेपर के अंदर। ये था चैप्टर नंबर इलेवन, इलेवेंथ क्लास कि कोहेशन जो होगा वो होगा mutual attraction between the molecules, adhesion is attraction toward polar surfaces, surface tension is mutual attraction among water molecules, guttation is water loss in the, uh, water loss, surface tension is first option beta, more attraction liquid phase, और guttation is water loss in liquid phase। और अगर आप इसको मैच करते हैं तो आपका आंसर बैठता है फर्स्ट। ये भी क्वेश्चन था chapter eleven eleventh class. Which the following is not an application of PCR chain, तो प्यूरिफिकेशन ऑफ आइसोलेटेड प्रोटीन ये नहीं होता, उससे डिटेक्शन, जीन एम्पलीफिकेशन और मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस होता है। ये भी हमारा क्वेश्चन हो जाएगा chapter number eleven twelfth class. During the purification process for recombinant DNA technology, addition of chilled ethanol precipitates out. सीधा आंसर है डीएनए। ये भी क्वेश्चन है हमारा ट्वेल्थ का ही, इलेवेंथ चैप्टर का। तो बायोमोलिक्यूल से काफ़ी क्वेश्चन थे। In the equation R is, तो हम सब जानते हैं कि जीपीपी माइनस are में आर क्या होता है, रेस्पिरेटरी लॉस। ये था chapter number fourteen class twelfth. The first stable product of C H two formation in this C four plant, C three plant जो होते हैं, तो सी थ्री प्लांट में और सी फोर प्लांट में क्या फ़र्क होता है कि सी फोर में जो बनता है बनता है oxalo acetic acid. Chapter thirteen eleventh. ये सब एनसीईआरटी में होंगे। Which the following algae produce carrageen, तो रेड एल्गी। ये कौन सा क्वेश्चन है, चैप्टर थ्री इलेवेंथ। उसके बाद है एक सौ बाईसवां question, which the following statement is not correct. तो भाई नॉट करेक्ट स्टेटमेंट आपको बतानी थी इसमें।
Pyramid of biomass in sea is generally upright, ये गलत बात है, ये इन्वर्टेड होता है, ये हमने पढ़ा होता है चैप्टर नंबर 14 ट्वेल्थ में। बाकी सब ठीक है कि इन्वर्टेड होता है, ऊपर वाली बात सही है, एनर्जी हमेशा अपराइट होती है, ग्रासलैंड में अपराइट होता है, ठीक बात है। Match list 1 with list 2, तो ये तो सेल चैप्टर का क्वेश्चन है जो कि हमारे चैप्टर नंबर 8 होता है 11th क्लास में। क्रिस्टाई क्या होते हैं, थाइलाकॉइड्स क्या होता है, सेंट्रोमियर क्या होता है, तो जो प्राइमरी कंस्ट्रक्शन होती है वो तो होती है सेंट्रोमियर। थाइलाकॉइड क्या होते हैं, जो फ्लैटेंड सैक्स होते हैं उसको हम बोलते हैं थाइलाकॉइड। तो भाई थाइलाकॉइड में हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। क्रिस्टाई क्या होती है, क्रिस्टाई होती है जो इनफोल्डिंग होती है माइटोकॉन्ड्रिया का थर्ड, तो सिस्टर्ने में बच गया एक सेकेंड, और इसका आप मैच करोगे तो आंसर आएगा 3। Which the following are not secondary metabolites in plants, question ये हो ही गया था किसका है। सेकेंडरी मेटाबोलाइट ये चैप्टर नंबर 9 का है, 11th क्लास का है। नॉट सेकेंडरी मेटाबोलाइट में आंसर आएगा अमीनो एसिड और ग्लूकोज, ये दोनों ही प्राइमरी मेटाबोलाइट्स हैं। बाकी सब मॉर्फिन, अल्कलॉइड है, विनब्लास्टिन मेडिसिन है, रबर गम्स पॉलीमेरिक सब्सटेंसेस हैं। Which the following algae contains mannitol as a reserve food material, तो जो भी ब्राउन एल्गी होगी वो कंस्टिट्यूट करेगी और इसमें से एक ही है एक्टोकार्पस, बाकी ब्राउन नहीं है, आप एनसीईआरटी में चेक कर सकते हैं। Typical angiosperm embryo sac at maturity is, obviously cell कम होते हैं और न्यूक्लियस एक ज़्यादा होता है, तो आसान क्वेश्चन था ये भी, चैप्टर 2 ट्वेल्थ, ठीक। उसके बाद देखते हैं डायडल्फस स्टेमन, तो ये भी एनसीईआरटी का डायरेक्ट क्वेश्चन था बट बहुत सारे लोग नहीं भी कर पाए होंगे। Pea plant, chapter number 5 11th। When gene targeting involve gene amplification is attempted individual tissue to treat disease, it is known as gene therapy. Simple सी बात है, 12 12th। Which the following stage involve division of centromere, तो पुराना सवाल है, anaphase 2, this is chapter number 10 11th। Plant shows different pathways in response to environment on our phases of life, ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन था, चैप्टर नंबर 15 11th। इसका आंसर था plasticity. Which the following plant is monoecious, तो यहाँ पर भी आपको एनसीईआरटी का चैप्टर 1 याद रखना था क्लास ट्वेल्थ का, और यहाँ पे आंसर था चारा, सीधा सीधा एनसीईआरटी का डायग्राम था। When the centromere is situated in the middle of the cell, तो इसको बोलते हैं मेटासेंट्रिक, और ये भी हमारा क्वेश्चन था चैप्टर नंबर 8 11th क्लास।
Site of perception of light in plant during photoperiodism, ये भी अच्छा क्वेश्चन था, एनसीईआरटी की एग्जैक्ट लाइन थी, leaves, chapter 15 11th। The factor that leads to founder effect in a population is, तो जेनेटिक ड्रिफ्ट, ये भी सीधा सीधा क्वेश्चन था, chapter 7 12th। Plant hormone use to destroy weeds in a field, ये भी एनसीईआरटी का क्वेश्चन था, चैप्टर नंबर 15 11th, यहाँ पे आंसर था टू फोर डी। तो उसके बाद ये सेक्शन ए botany का पूरा हो गया। सेक्शन बी में आपको कोई 10 क्वेश्चन करने थे, बट मैं आपको सभी सॉल्व कर दूंगा। Match the column 1 with column 2, तो ये क्वेश्चन हमारा था चैप्टर नंबर 12 11th क्लास का, कि भाई नाइट्रोकोकस क्या है, तो आप वहाँ पे पढ़ेंगे तो अमोनिया टू नाइट्रेट कन्वर्ट करता है नाइट्रोकोकस। राइजोबियम क्या है, जो नाइट्रोजन को अमोनिया में कन्वर्ट करता है। थायोबैसिलस क्या है, जो डीनाइट्रिफिकेशन करता है। तो नाइट्रोबैक्टर का एक ही ऑप्शन बच गया, nitrite to night, nitrate to nitrite. ये सब एग्जैक्ट वहीं पे डिफिकल्ट लेवल क्वेश्चन है ये। सिलेक्ट द करेक्ट पेयर, इसमें से सही बात आपको जो है वो चूज करके बतानी थी। Large colourless empty cell in epidermis of grass leaves are subsidiary cells, ये एक ऑप्शन है। Dicot leaves vascular conjective tissue are surrounded by large thick walled cells, conjective, conjective tissue बनता है, नहीं। Cells of medullary rays that form part of cambial ring, ये बिल्कुल एनसीईआरटी में सीधी लाइन हमें दी गई है, इसलिए हम बोलते हैं कि ये चैप्टर 6 का क्वेश्चन है 11th में, ठीक है, से डायरेक्ट क्वेश्चन है ये भी, आप पढ़ेंगे तो क्लियर हो जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन है which the following statement is correct. तो फ्यूजन ऑफ टू सेल्स को कारियोगैमी कहते हैं, पहला क्वेश्चन बिल्कुल नहीं कहते, वो तो न्यूक्लियस के लिए टर्म यूज होगा। प्रोटोप्लाज्म बिटवीन मेटाइल और ऑन नॉन मेटाइल या और नॉन मेटाइल गैमेट इज प्लाज्मोगैमी, ये स्टेटमेंट ठीक लग रही है। कोडिंग स्ट्रैंड इज कॉपीड, जी नहीं, टेम्पलेट कॉपी होता है बेटा। अच्छा नीचे वाला question, organism that depend on living plant are saprophytes, जी नहीं, डेड वाले होते हैं saprophyte. Can fix atmospheric nitrogen in sheath cells, ऐसा भी नहीं होता। तो यहाँ पे आंसर होगा चैप्टर नंबर 6 12th क्लास का सेकंड, चैप्टर 2 बेटा, सॉरी फंगाई वाला क्वेश्चन है ना ये तो, chapter 2 biological classification. Identify the correct statement. In capping methyl guanosine triphosphate is added to 3 end, बिल्कुल नहीं, एडेनोसिन मोनोफॉस्फेट्स ऐड होते हैं। RNA RNA polymerase bind with rho factor to terminate the chain, ये बिल्कुल ठीक बात है। The coding strand and transcription unit is copied to mRNA, जी नहीं। Split gene arrangement is characteristic of prokaryote, जी नहीं है, यूकैरियोट में होते हैं इंट्रॉन और एक्सॉन्स वगैरह। तो यहाँ पे आंसर होगा सेकंड, और ये क्वेश्चन होगा चैप्टर 6 12th।
In the exponential growth E represents, तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन था, बेस ऑफ नेचुरल एल्गोरिथम्स, और एनसीईआरटी में डायरेक्टली गिवन भी था, chapter 15 class 11। Which the following statement is incorrect? During aerobic respiration role of oxygen is limited. ठीक। In ETC one molecule of NADH plus give rise to 2, 2 नहीं बेटा, कितना होना चाहिए था यहाँ 3, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गई गलत, तो यहाँ पे यही आंसर होगा। 1 FADH to give rise to 3 नहीं, यहाँ पे क्या होगा 2। एटीपी कॉम्प्लेक्स 5 से आती है और ऑक्सीडेशन रिडक्शन से प्रोटॉन ग्रेडियंट बनता है, बातें ठीक हैं। ये क्वेश्चन है chapter number 14 class 11th। What is the role of RNA polymerase 3 in process of transcription of eukaryotes? ये भी बहुत सीधा सीधा क्वेश्चन था चैप्टर 6 क्लास ट्वेल्थ का, और इसका आंसर था transcribes tRNA, 5S RNA and snRNA. Direct question है तो हम ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहे हैं, आप बुक एक बार देख लीजिएगा खोल के। Some member of which the following pair remain their availability for months after release, ये चैप्टर 2 का क्वेश्चन था जो कि क्लास ट्वेल्थ में आप लोग पढ़ते हैं, और इसका सीधा आंसर वहाँ पे दिया हुआ है Rosaceae and Leguminosae. Match list 1 with list 2, तो ये क्वेश्चन है आपका चैप्टर 10 और क्लास है आपकी 11th। तो एस फेज आपसे पूछा गया है, जी टू फेज पूछा गया है, क्यूशेंट फेज पूछा गया है और जी वन फेज पूछा गया है। तो एस फेज में तो होती है बेटा DNA replication, G two phase जो होती है उसमें प्रोटीन बनते हैं, क्यूशेंट फेज इनएक्टिव फेज होती है, बच गया जी वन जो कि इंटरवल होती है। और अगर आप इन तीनों को मैच करेंगे तो आंसर होगा 3। चैप्टर हम पहले बता चुके हैं कौन सा है। Nowadays it is possible to detect the mutated gene causing cancer by allowing radioactive probe to hybridize its complementary DNA in clone of cells. तो जो हम ये कर पाते हैं हाइब्रिडाइजेशन से आइडेंटिफिकेशन, ये क्यों कर पाते हैं? क्योंकि mutated gene does not appear on a photographic film as the probe has no complementary unit. हमारे सेल्स के साथ जब हम उसको कॉपी करते हैं तो म्यूटेटेड जीन का हमारे जैसे डीएनए से कोई मैच नहीं करता, इसलिए वो अलग से नज़र हमें आ जाता है। तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा चैप्टर 6 ट्वेल्थ का 3। 147 प्लाज्मिड PBR322, उसमें PST1 restriction enzyme site है जहाँ पे एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस जीन है। If this enzyme is used for inserting beta galactoside production and recombinant plasmid is inserted, तो कॉमन सेंस की बात होती है कि जो भी रिस्ट्रिक्शन साइट पर आपके पास एक्टिविटी है, अगर आप रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड लाएंगे तो वो वेरिएशन में चला जाएगा। तो उसके पास पहले एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस था तो बाद में एम्पिसिलिन रेजिस्टेंस नहीं रहेगा। तो इसका आंसर हो जाएगा 1। और एक क्वेश्चन हो जाएगा चैप्टर 11 क्लास ट्वेल्थ का। Match the column 1 with the column 2, ये बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन था चैप्टर नंबर 5 11th का बेटा। बहुत सिंपल सिंपल सी बात थी कि सबसे पहले आपके सामने फैबासी आई है, फिर सोलनासी है, फिर लीलियासी है और फिर ब्रासासी है। और यहाँ पे आंसर हो जाएगा वन। डायरेक्ट क्वेश्चन है, फ्लोरल फॉर्मूला सब एनसीईआरटी में दिए हुए हैं already. Statement is incorrect. Both ATP and NADPH plus hydrogen ions are synthesized during photophosphorylation. ठीक बात, नॉन साइक्लिक में होते हैं। Stroma lamellae has PS1 only and lack NADP reductase. ठीक बात है। Grana lamellae have PS1 and PS2. ठीक है। साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में दोनों इन्वॉल्व नहीं होते, सिर्फ एक ही फोटोसिस्टम इन्वॉल्व होता है। तो ये स्टेटमेंट यहाँ गलत हो गई और यहाँ पे आंसर हो जाएगा ये चैप्टर नंबर थर्टीन इलेवेंथ का। डायरेक्टली एनसीईआरटी में भी ये चीज़ हमें दी हुई है। अब सेकंड लास्ट क्वेश्चन कि भाई मैच द लिस्ट, तो ये बायोमोलिक्यूल का क्वेश्चन है जो कि चैप्टर नंबर नाइन इलेवेंथ क्लास का टॉपिक है बेटा, कि प्रोटीन जो होते हैं उसमें पेप्टाइड बॉन्ड होता है तो फोर, अनसैचुरेटेड में डबल बॉन्ड्स होते हैं, न्यूक्लिक एसिड में फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड्स होते हैं और पॉलीसेकेराइड में ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड्स होते हैं। और अगर आप इन सब टर्म्स को यहाँ पे मैच करोगे तो आपका आंसर बन जाएगा फर्स्ट। लास्ट क्वेश्चन था जो इस हिस्से में, वो था चैप्टर नंबर सिक्स का ट्वेल्थ क्लास का। इसके बाद अगली वीडियो में हम लोग जूलॉजी का डिस्कशन करेंगे। DNA fingerprinting involves identifying differences in some specific regions in DNA sequences called as, क्या कहते हैं उसे? रिपीटेटिव डीएनए। क्या कहते हैं? रिपीटेटिव डीएनए। बिल्कुल एग्जैक्ट लाइन एनसीईआरटी में दी गई थी। So thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to our channel, keep supporting us, do like and share our videos.